अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाएँगे बिरयानी कम मसाले की, जो 20 मिनट में बनके झटपट तैयार हो जाती है। आइए उसका मसाला मैं आपको बताती हूँ। ये है हरी मिर्ची जो मैंने ली हूँ, और ये है अदरक, लहसुन, तीन नींबू ली हूँ, मगर मैं डालूँगी एक ही। और ये है आधा किलो चिकन। ये बिरयानी, शाही बिरयानी मसाला है। ये धनिया की बुक्की, इससे टेस्ट अच्छा आता है। ये मिर्ची है, लाल पाउडर, हल्दी, और ये खड़ा गरम मसाला जिसमें लौंग, इलायची, दालचीनी, शाहजीरा है। और ये थोड़ा सा मैंने लौंग और काली मिरी रखी हूँ। ये टमाटर है सात आठ, और ये कांदे हैं छः सात आठ है ये भी। कोतमीर है, पुदीना है, और पाव किलो दही है। ये देखो मेरी सासू माँ ये काट रहे कांदा। जब तक मैं गोश्त को वॉश कर लेती हूँ चिकन को। ये अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची और नमक एक चम्मच, या आधा भी डाल सकते। खड़ा गरम मसाला जो था सब कुछ इसी में डाल के मैं एक साथ में पूरा पीस लूँगी। ये हमारा मसाला हो गया है तैयार। इसको मैं लगाऊँगी चिकन में, जो मैंने अच्छे से वॉश करके धो के रखी हूँ। उसमें अच्छे से मिला लेंगे ताकि अदरक, लहसुन, मिर्ची, गरम मसाला लग जाए। ये लाल मिर्ची धनिया की बुक्की, हल्दी, शाही गरम बिरयानी मसाला, ये सब कुछ हम लोग गोश्त के अंदर डालेंगे। उसे भी अच्छे से मिला लेंगे। मैं उसमें डालूँगी एक चम्मच नमक और दही, जो मैंने पाव किलो ली हूँ। दही भी हम इसमें डाल चुके और इसे भी अच्छे से हम मिला लेंगे दही को। और अभी हमारा तेल गरम हो गया है, हम कांदा भी लाल कर लेंगे अच्छे से। रिश्ता बनाएँगे, देखो ये तोड़ रहे हैं पुदीना, फ्रेश पुदीना है। टमाटर हम धो लेंगे अच्छे से। टमाटर भी काट रहे हैं मेरी सासू माँ। दरांती से काटते हैं वो, उनको छुरी से जमता नहीं है, इसके लिए वो पुराने ज़माने का। ये मैंने पौना किलो बासमती कनी ली हूँ, इसे भी अच्छे से वॉश कर लूँगी। मसाले में हम डालेंगे कोतमीर, पुदीना।
और नींबू की बीजें ऐसे निकाल लेंगे। अगर बीज उसमें चले गए तो कड़वा कड़वा लगता है। इसके लिए हाथ पे अपन बीज निकाल लेंगे। फिर हम डालेंगे इसमें एक ही नींबू उसके अंदर। उसमें डालूँगी छोटे छोटे कटे हुए टमाटे। उसे भी पूरा अच्छे से मिला लेंगे उसमें पूरा, ताकि मसाला अच्छे से उसमें लग जाए। अब इसे ढककर हम लोग रख देंगे। जब तक चढ़ाते हम चावल चावल की तैयारी करते हैं। चावल मैंने रख दी हूँ। इसमें डालूँगी कोतमीर पुदीना थोड़ा सा और खड़ा गरम मसाला जो लौंग, इलायची, नहीं इलायची नहीं, लौंग, दालचीनी और थोड़ा सा काली मिरी। अब इसमें मैं डालूँगी दो चम्मच नमक, क्योंकि ये चावल निथारेंगे ना हम लोग। कांदा भी अब हमारा होने आया है, अच्छे से लाल हो जाएगा, फिर हम इसे निकाल लेंगे। कांदा भी हमारा अच्छे से ब्रिस्ता बन गया है। अब इसे ज़्यादा लाल नहीं करना है क्योंकि बिरयानी में नहीं तो कड़वापन आ जाता है, बिरयानी का टेस्ट ख़राब हो जाएगा। चावल हम निथार लेंगे, चावल भी हमारे हो गए हैं। ज़्यादा पकाना नहीं है, हल्का सा कच्चा रखना है। अब हम लगाएँ, गोश्त डालेंगे एक बड़े तपेले में जिसमें हम बिरयानी डालेंगे। अब उसमें हम मैं डालूँगी जो कांदे का ऑयल था वही डालूँगी। उसमें उसे भी अच्छे से मिला लूँगी। ये हमारा तेल लग गया है, अब इसमें डालूँगी मैं ब्रिस्ता, जो कांदा मैंने लाल की वो। इसे भी अच्छे से हिला के ताकि पूरा गोश्त में मिल जाए। बिरयानी का टेस्ट इसी से आता है। अच्छा। इसमें डालूँगी कोतमीर पुदीना ज़रा सा। अब उसमें चावल हम जो निथारे वो डालेंगे। चावल डालना हो गया है। काफ़ी गर्म है चावल। अब इसमें मैंने थोड़ा सा कोतमीर और पुदीना और थोड़ा सा कांदा बचा के रखी थी, ऊपर से डालूँगी। और जो बचे हुआ ऑयल है, वो भी मैं बाकी का ऊपर से डाल दूँगी, ताकि बिरयानी अच्छे से हो जाए। हरी मिर्ची मैं एक्स्ट्रा ऊपर से रख रही हूँ, क्योंकि मुझे तीखा खाना पसंद है तो मैं एक एक मिर्ची काट के खाऊँगी।
अब उसमें मैं डालूँगी पानी, आधी गिलास या पौना गिलास, क्योंकि कच्चा चिकन है, चावल भी कच्चे हैं। और ये डाली मैंने कलर। अब इसे हम रखेंगे दम पे कपड़ा रखकर, इस पर ढक्कन रख के हम ढक देंगे। और इसे मैं फास्ट गैस पे ही रखूँगी दस मिनट तक, उसके बाद स्लो कर दूँगी कि गोश्त और गोश्त भी कच्चा है, पानी भी डाली हूँ, साथ में बराबर होना चाहिए इसके लिए। इस दस मिनट के बाद स्लो करेंगे। आइए हमारी लाजवाब बिरयानी तैयार हो गई है। अगर आपको अच्छी लगी हमारी रेसिपी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और फॉलो कीजिए। अस्सलाम।